नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Capital TV Bihar का खास कार्यक्रम चुनावी चौसर। और चुनावी चौसर में हम आपको ले चलते हैं छपरा, जहां की हॉट सीट पर आज rajiv pratap rudy और rohiniacharya के बीच जबरदस्त मुकाबला हुआ। कहा ही जा रहा था कि हॉट सीट है और सही मायनों में छपरा हॉट सीट हुई आज साबित। मतदान जैसे जैसे आगे बढ़ता गया, तस्वीर भी धीरे धीरे साफ होने लगी कि छपरा में होने क्या वाला है। लेकिन सबसे जो आधे बेला के बाद यानी 12 बजे के बाद जो छपरा विधानसभा है उसका जो माहौल था वो कमल के लिए बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि लोग जी जान देने के लिए तैयार हैं। जो खबरें शाम तक आई है वो यही है कि छपरा विधानसभा में बम्पर वोटिंग हुई है और उस वोटिंग में सबसे ज़्यादा फायदा मिला है rajiv pratap rudy को और वहां पर एक बड़ी बढ़त बना सकते हैं rajiv pratap rudy. उसी तरह की स्थिति अमनौर विधानसभा में भी थी और अमनौर में भी rajiv pratap rudy मुकाबले में बहुत आगे निकलते हुए दिख रहे हैं। कहने का अर्थ ये हुआ कि छपरा विधानसभा और अमनौर में rajiv pratap rudy काफ़ी बड़े अंतर से वहां पर लड़ाई को ले जा चुके हैं। इसके अलावा जब बात करिए सोनपुर और परसा में, तो यहाँ मुकाबला बहुत कांटे का हुआ। rohiniacharya और rajiv pratap rudy के बीच यहाँ कांटे की टक्कर हुई है और यहाँ पर यह कहना मुश्किल है कि कौन आगे बढ़ जाएगा सोनपुर में और कौन आगे बढ़ जाएगा परसा में। मतलब इन दो विधानसभा क्षेत्रों में rohiniacharya का भी जोर चला, लालटेन का भी जोर चला। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर मामला छपरा और अमनौर की तरह था, यहाँ भी बहुत ही कांटे का मुकाबला हुआ और दोनों में से कोई भी प्रत्याशी इन दोनों विधानसभा में आगे निकल सकते हैं। लेकिन छपरा और अमनौर में बढ़त इतनी बड़ी है rajiv pratap rudy की, जो इन दो विधानसभा क्षेत्रों को थोड़ा सा नॉर्मल कर देती है। कहा यह गया था कि माई के अलावा भी बहुत सारे वोट पड़ेंगे rohiniacharya को, लेकिन ऐसा कुछ जमीन पर दिखता नहीं दिखा। वजह देखिए साफ है, एक तो एडिशनल वोट नहीं है। इसके अलावा एडिशनल वोट की जब हम बात करते हैं तो हम राजपूतों की वोट की बात करते हैं। देखिए एमएलसी सुनील सिंह ने पूरी मेहनत की, वहां पर लगा कि राजपूतों का वोट टर्न आउट होगा आरजेडी के तरफ, लालटेन की तरफ, लेकिन उतना नहीं हुआ। हुआ लेकिन इतना नहीं हुआ जो rohiniacharya को कंफर्टेबल स्थिति में ला के रख दे।
उसी तरह नुकसान किस लिए हुआ ज़्यादा? रणधीर सिंह को लेके। रणधीर सिंह का टिकट नहीं मिलना महाराजगंज छपरा के चुनाव को भी प्रभावित कर गया। खासकर छपरा विधानसभा में तो इसका साफ साफ असर दिखा रणधीर सिंह के टिकट कटने का। ये असर इस तरह से था जो rajiv pratap rudy को आगे ले जाता हुआ दिखाई पड़ता है। तो एक तो रणधीर सिंह का फैक्टर और दूसरा हम बात करेंगे जो सबसे महत्वपूर्ण फैक्टर है वो है hena shahab का। देखिए, सिवान की हवा बहते बहते छपरा तक पहुंची। कहा जाता है कि ये हवा महाराजगंज तक भी जाएगी। तो छपरा तक जो हवा पहुंची उसमें मुसलमान वोटों में डिवीजन कहीं ना कहीं हुआ है, ज़्यादा नहीं हुआ, लेकिन जो 100% वोट मिलना चाहिए था rohiniacharya को, उसमें 15 से 20% का डिवीजन hena shahab के कारण तो हो ही गया सारण लोकसभा क्षेत्र में। तो दो तरह का नुकसान, एक तो राजपूतों की उतनी आमद नहीं हुई rohiniacharya के पक्ष में और दूसरा मुसलमान वोटों में सेंधमारी हो गई। ये कहीं ना कहीं से rohiniacharya को कमजोर कर रहा है सारण की लोकसभा सीट पर। नहीं तो सोनपुर में और परसा में मुकाबला बहुत ही कांटे का हुआ, बहुत ही ज़बरदस्त मुकाबला हुआ। लीड बड़े अमनौर में और छपरा में रूडी को मिला, लेकिन इन दो सीटों पर जिसकी हम चर्चा किए वहां पर rohiniacharya अच्छी स्थिति में है। लेकिन ये दो सेंधमारी, एक तो मुसलमानों में और राजपूत वोटों का ज़्यादा टर्नआउट लालटेन की तरफ ना होना, ये कहीं ना कहीं rohiniacharya को नुकसान पहुंचा रहा है। आंकड़े आ रहे हैं, बहुत सारे आंकड़े अभी आएंगे और रिमोट इलाके से भी आंकड़े आएंगे, लेकिन फिलहाल जो आंकड़े हैं उसमें ये कहा जा सकता है कि rajiv pratap rudy बढ़त बनाए हुए हैं rohiniacharya के ऊपर। कुछ लोग कहते हैं कि जीत का मार्जिन कम होगा, rajiv pratap rudy का जीत जरूर जाएंगे। rohiniacharya के समर्थकों से बात करिए, उन्होंने कहा कि इस बार तो लालटेन जल जाएगा, लेकिन जो आंकड़े हैं, जिस तरह से वोट पड़ा है, उसमें लगता है कि rajiv pratap rudy आगे दिख रहे हैं। अंतिम फैसला तो 4 जून को आएगा ही आएगा, लेकिन जो रुझान है और अनुमान है वो rajiv pratap rudy के पक्ष में दिखता है। आप देखते रहिए Capital TV Bihar। आपका बहुत धन्यवाद, आपका बहुत शुक्रिया।